मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो रीट के हमारे जो साथी हैं, जो ऑनलाइन फॉर्म आप भरोगे तो ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले आपको इस फॉर्म को जरूर एक बार आपको भर के देख लेना है। तो मैं इस फॉर्म को भर के बताऊंगा, यहां पर एक एक बिंदु को समझाऊंगा जिससे कि कोई गलती आपसे नहीं हो। इस बात का ध्यान रख लेना कि ये नौकरी का सवाल है, एक छोटी सी गलती आपको बहुत ज्यादा संकट में डाल सकती है। इसलिए पहले से निश्चित हो जाइए, पूरी तरीका से संतुष्ट हो जाइए, तभी आपको इसको ऑनलाइन भरना होगा। ठीक है, इसका प्रिंट ले सकते हो आप, उसके बाद में इसको अपने हाथ से भर लीजिए अच्छे से। मैं एक एक बिंदु को समझाऊंगा, उसके बाद में कोई डाउट यदि रहता है आपका तो हमें आप कमेंट के रूप में बता सकते हो, आपके डाउट का समाधान हो जाएगा। ठीक है, जैसे आपने चालान बना लिया, चालान के द्वारा फीस जमा हो जाती है, उसके बाद में चालान नंबर के बाद में आप ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं तो ऑनलाइन आवेदन आपको ये इस तरह का दिखेगा, यानी कि आपका जो फॉर्म होगा वो इस तरह का होगा। अब इस फॉर्म को कैसे भरना होगा वो जानना जरूरी है, तो चलिए मैं वही बता रहा हूं इस वीडियो में। पूरा वीडियो जरूर देख-, देखना आप, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि एक एक जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण है। नौकरी का सवाल है, एक गलती आपके लिए दुख दे सकती है। तो चलिए देखिए, ये आपका फॉर्म रहेगा। जैसे आप फॉर्म भरोगे ना तो board of secondary education Rajasthan Ajmer Rajasthan eligibility examination for teachers Reet 2022, Reet 2022 sample of the application नमूने का आवेदन पत्र है ये। कृपया ऑनलाइन आवेदन करने से पूर्व इस आवेदन पत्र को भर करके अवश्य जांच कर लें। देखिए, सबसे पहले आपको यहां पर फोटो पेस्ट करना है, बात समझना, फोटो आपका लेटेस्ट होना चाहिए। ठीक है, आपका लेटेस्ट फोटो हो, ये नहीं कि बहुत पुराना फोटो है, पहचान में ही नहीं आ रही शकल, पता नहीं कौन है, आप रामलाल की जगह श्यामलाल लग रहे हैं, तो वहां गड़बड़ हो सकती है। आपका लेटेस्ट फोटो होना चाहिए, नवीनतम फोटो आपको यहां लगाना है। ठीक है, ऐसे। अब इसके बाद में एक एक बिंदु को बता रहा हूं मैं यहां पर क्या क्या आपको करना है। एक बात और है, जैसे फोटो के जस्ट नीचे यहां लिखा हुआ एक बॉक्स में देखिए, ये सिग्नेचर, इसके लिए स्पेशल यहां कहा गया है कि यूज ब्लैक पेन ओनली, आपको केवल ब्लैक पेन का ही यूज करना है, इस बात का ध्यान रखना। यहां पर सिग्नेचर करने के लिए आपको काले पेन का यूज करना होगा। किसका? काले पेन का। एक यहां पर स्पेशल बताया गया है कि आधार कार्ड की इमेज अपलोड करनी है। ठीक है, इमेज जो होगी वो किसकी? आधार कार्ड की, बिल्कुल साफ सुथरी होनी चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। अब मैं एक एक बिंदु को लेके चलता हूं। जैसे आप आवेदन फॉर्म खोलोगे आपके सामने इस तरह से दिखेगा। बेसिक डिटेल्स आपको सबसे पहले पूछी जाएगी। तो सबसे पहले साथियों यहां पर आपके नाम लिखना होगा, अभ्यर्थी का नाम। ठीक है, जैसे मान लो कि मेरा नाम है लखन, ठीक है, तो आप यहां पर लिख दोगे लखन। ठीक है, लखन लाल या फिर रामलाल या श्यामलाल, जो भी नाम है वो आप यहां पर लिख दोगे। ठीक, उसके बाद में आगे है पिता का नाम, पिता का नाम जो भी है आप यहां लिख दोगे। ठीक है, उसके बाद में माता का नाम जो भी है आप यहां लिख दोगे।
क्लियर यहाँ तक। इसके बाद में लिंग, यहाँ पर जैसे लड़की है तो फीमेल का चयन करना है, लड़का है तो मेल का चयन करना है, ठीक है। इसके बाद में आगे बता रहे हैं यहाँ पर वैवाहिक स्थिति, मैरिटल स्टेटस, यहाँ पर आपको बताना है कि वैवाहिक स्थिति क्या है आपकी, उस पर आपको टिक करना है और यहाँ पर लिख देना है। ये जो आगे जगह दिख रही है ना, यहाँ लिख देना आप। जैसे कि मैरिड हो आप, शादीशुदा हो तो यहाँ मैरिड पे टिक करके लिख देना है, और अनमैरिड हो आप तो अनमैरिड पे टिक करके यहाँ लिख देना है। उसके बाद में आप डिवोर्स हैं, डिवो तलाकशुदा हैं तो आप यहाँ लिख देना है, और विडो हैं आप तो यहाँ लिख देना है आपको, ठीक है। जो भी हैं आप यहाँ आपको बताना होगा। क्लियर। आगे चलिए, आगे लिखना है रिलीजन, यानी कि धर्म क्या है आपका। आपको यहाँ धर्म बताना है, जैसे कि हिंदू धर्म है, मुस्लिम धर्म है, सिख धर्म है, ठीक है, जो भी आपका धर्म है यहाँ से आपको बताना होगा, उस पर टिक कर देना है। क्लियर है, कोई इसमें ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, साफ साफ बता रहे हैं आपको। इसके बाद में है पति का नाम। अब देखो यहाँ पर हस्बैंड्स नेम जो है वो लड़कियों के उसमें है जो वैवाहिक हैं, यानी कि जो शादीशुदा हैं उनके लिए यहाँ पर है, तो उनको अपने पति का नाम लिखना होगा, जो भी नाम है वो आप यहाँ नाम लिख देंगे अच्छे से। इसके बाद में आधार नंबर, ठीक है, आधार कार्ड की इमेज अपलोड करें, यानी कि आधार नंबर आपको लिखना होगा यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ आपको लिखना होगा यहाँ, और फिर यहाँ जस्ट आगे, अब देखो आगे एक बॉक्स सा बना हुआ है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि आधार कार्ड की इमेज अपलोड करें, यहाँ आधार कार्ड का फोटो अपलोड करना है आपको, ठीक। अब चलो आगे, तो यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई होगी। ये हमारी बेसिक डिटेल हो जाती है। बेसिक डिटेल में अभी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, क्योंकि हमने एक एक चीज बता दी है बेसिक डिटेल में आपको क्या लिखना है और कैसे लिखना है, और सबके सब आपको उसमें कैपिटल लेटर में लिखो या कैसे भी लिखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आप ऑनलाइन लिखोगे अपने आप ही ले लेगा वो, ठीक है, ऐसे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वैसे कैसे भी लिख दो आप। अब देखो यहां पर हम लिख रहे हैं पत्र व्यवहार, यानी कि एड्रेस हम लिखेंगे यहां पर। एड्रेस में आप ध्यान रखना एक बात का, यहां पर कह रहे हैं कि जैसे एट द रेट है, ठीक है, हैश है और ये कॉमा वगैरह है, इनका ऐसे जो स्पेशल कैरेक्टर है हमारे, इनका यूज नहीं करना है आपको। इस तरह के संकेतों का यूज आपको इसमें नहीं करना एड्रेस में, ये आपको ध्यान रखना है बस, नहीं तो फॉर्म सबमिट नहीं हो पाएगा आपका। तो सबसे पहले आपको पता लिखना है आपका, आपके घर का पता क्या है, आपकी जहां पर पोस्ट जाती है, यानी कि आपके जो पत्र व्यवहार होता है, पत्र वगैरह आते हैं, उस एड्रेस को आपको लिखना होगा। उसके बाद में डाकघर कहाँ लगता है आपका, वो आपको बताना है यहाँ पर, जो भी लगता है आपका, ठीक है, वो यहाँ लिख देंगे आप। उसके बाद में राज्य का नाम लिख देंगे आप, ठीक है, आपकी ईमेल आईडी लिख देंगे यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आपका जिला लिख देंगे और यहाँ पे आपका पिन कोड नंबर लिख देंगे।
इसके बाद में यहां आपका मोबाइल नंबर लिख देंगे जो बिल्कुल चालू स्थिति में हो, ठीक है। इसके बाद में एडिशनल मोबाइल नंबर भी आपको लिखना होगा, अतिरिक्त मोबाइल नंबर, यानी कि दो मोबाइल नंबर आपको लिखने होंगे। कई बार क्या होता है, जो एक मोबाइल नंबर लिखते हैं तो बंद रहता है या किसी कारण से वो बंद हो जाता है, मोबाइल नंबर मिल नहीं रहा होता है आपका, कोई भी प्रॉब्लम हो जाए तो सेकेंडरी जो नंबर है हमारा एडिशनल जो है उस पर हम बात कर सकते हैं ऐसे। इसके बाद में है you are ex serviceman. यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं, भूतपूर्व सैनिक हैं, तो आपको यस या नो में से यस करना है और नहीं है तो नहीं करना है, ठीक है। यहां आपको क्लिक करना होगा। अब देखिए यहां पर आपको कैटेगरीज का चयन करना है, ठीक है, श्रेणी का, जिस भी श्रेणी में आप आते हैं उसका चयन करना होगा। जैसे आप जनरल में आते हैं तो जनरल पे टिक करना है, एससी में आते हैं तो एससी पे, एसटी में आते हैं तो एसटी पे, ओबीसी में आते हैं तो ओबीसी पे, एमबीसी में आते हैं तो एमबीसी पे, और ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो ईडब्ल्यूएस का चयन करना होगा। तो यहां तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चलो आगे देखते हैं। यहां तक तो आपको अच्छे से समझ में आ, आ जाना चाहिए, आपको एक भी गलती नहीं होनी चाहिए आपको। बस आगे चलिए, आगे कह रहे हैं देखिए यहां पर विशेष योग्य जन अनुदेश में वर्णित सक्षम अधिकारी द्वारा जारी दिव्यांग प्रमाण पत्र होने पर ही हाँ का चयन करें। देखो स्पेशल जो हमारे दिव्यांग लोग हैं उनके लिए है ये। यदि आप दिव्यांग हैं, लेकिन दिव्यांग आप तभी माने जाओगे जब सक्षम अधिकारी के द्वारा सर्टिफिकेट है आपका, ठीक है, दिव्यांगता का, तभी आप इस पे यश करें, नहीं तो नो करना है आपको। समझ गए बात को? यस कब करना है? जब प्रमाण पत्र हो आपके पास। इसमें ब्लाइंड हो सकता है, हियरिंग इम्पेयर्ड है, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम आपकी हो सकती है किसी भी तरह की, इसमें बहुत सारे नाम दे रखे हैं, इनमें से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपकी है और उसका सर्टिफिकेट आपके पास है तो आपको यश करना है। क्लियर है बात? चलो आगे, अब हम आगे देख रहे हैं बोनाफाइड रेजिडेंट स्टेटस। अब देखिए यहां पर हम आगे देखते हैं। सबसे पहले आपको राष्ट्रीयता यहां बतानी है, तो नेशनलिटी आपकी क्या है? इंडियन, ठीक है, भारतीय आपको लिखना होगा, यहां पर इंडियन या भारतीय लिख देंगे। इसके बाद में क्या आप राजस्थान के मूल निवासी हैं? यदि हैं तो यस करना है और नहीं है तो नो करना है। क्लियर है। इसके बाद में आगे है मूल निवास का राज्य बताना है, यानी मूल निवास का राज्य, बोनाफाइड स्टेट, आपका मूल निवास कौन से राज्य का है। जैसे आप राजस्थान के मूल निवासी हैं तो राजस्थान आपको लिखना होगा, एमपी के हैं तो एमपी लिखना होगा, ठीक है, जो भी है आपका वो राज्य आपको लिखना होगा। मूल निवास का जिला, और मूल निवास का जिला कौन सा है, जैसे राज्य राजस्थान लिख दिया, जिला लिखना आपको जयपुर है, भरतपुर है, करौली है, धौलपुर है, अजमेर है, जो भी आपका जिला है वो जिला लिख देना होगा। क्लियर। आगे चलिए, आगे लिखना है कि क्या आप टीएसपी या शहरिया क्षेत्र से हैं, यदि हाँ एवं अनुसूचित जनजाति के हैं तो अपनी तहसील या गांव के नाम का उल्लेख जरूर करें। तो आप हैं तो पहले यस करें, उसके बाद में यदि हाँ एवं अनुसूचित जाति के हैं तभी आपको तहसील लिखनी होगी और गांव का नाम लिखना होगा, तभी मान्य होगा ये। क्लियर है बात यहां तक? चलें आगे। चलिए आगे है विवरण। अब देखिए आगे जो विवरण आपसे मांगा जा रहा है ये काफी महत्वपूर्ण है। देखिए इसमें कह रहे हैं परीक्षा केंद्र का प्रा-, प्राथमिकता क्रम जिला एक, यानी कि आप परीक्षा कहां पर देना चाहते हैं। परीक्षा केंद्र का प्राथमिकता क्रम जिला एक, यहां पर सेलेक्ट करें आप, आपके जितने भी जिले हैं उनमें से सेलेक्ट करना है एक नंबर पे। उसके बाद में आपके दो नंबर पे यहां सेलेक्ट करना है जिला, ठीक है। तो आपको दो सेलेक्ट करने होते हैं। इसके बाद में है लेवल, आपका स्तर क्या रहेगा वो आपको बताना है। फर्स्ट लेवल है, सेकंड लेवल है, ठीक है, या बोथ है, वो आपको बताना होगा, ठीक है, यहाँ तक। इसके बाद में भाषा का चयन करना है, शिक्षण माध्यम की भाषा का चयन करना है। आपके सामने यहाँ पर सात भाषाएं दी हुई हैं, इनमें से एक का चयन करना है। तो लैंग्वेज फर्स्ट में एक भाषा चयन करनी है, भाषा सेकंड में आपको एक भाषा चयन करनी है। ऐसे करके एक तो यहाँ हो जाएगी, एक यहाँ हो जाएगी, दो भाषा चयन करनी होंगी। तो पहली भाषा आपको इनमें से करनी है हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी, गुजराती। पहली भाषा हो गई, जैसे मान लो किसी ने संस्कृत कर दी, फिर दूसरी भाषा के लिए हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी, गुजराती, इनमें से दूसरी लेनी है, जैसे हिंदी ले ली तो संस्कृत हो गई और हिंदी हो गई दूसरी भाषा। ऐसे आपको भाषा लेनी होती है। इसके बाद में यहाँ पर विशेष आपको विशेषज्ञता बतानी है, ठीक है, एरिया ऑफ the specialisation केवल स्तर द्वितीय वालों के लिए है या दोनों स्तर वालों के लिए है, या तो यहाँ बताना है कि आप मैथमेटिक्स से हैं, मैथमेटिक्स एंड साइंस से हैं या सोशल साइंस से हैं, वो आपको यहाँ पे बताना होगा कि आप साइंस मैथ के हैं या फिर आप सोशल साइंस के स्टूडेंट हैं, वो आपको यहाँ बताना होता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसके बाद में हम चलते हैं आगे शैक्षणिक योग्यताओं की तरफ। अब हमें यहाँ पर शैक्षणिक योग्यताएं भरनी होंगी, इसमें सावधानी से भरना आप, ठीक है, अच्छे से। तो सबसे पहले आपको सेकेंडरी भरनी है, यानी आपको दसवीं क्लास की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। यहाँ लिखा हुआ है कि दसवीं की अंक तालिका की इमेज आपको अपलोड करनी है अच्छे से, ठीक है। अब मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूं यहाँ पर क्या-क्या आपको भरना होगा। देखिए सबसे पहले दसवीं का नंबर है, कौन से वर्ष में आपने पास करी है यहाँ लिखना है, कौन से बोर्ड से करिए यहाँ लिखना है, जैसे कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर लिख दिया आपने। कितने नंबर का पूर्णांक था, जैसे मान लो कि 600 नंबर का पूर्णांक था, टोटल कितने थे उसमें 600।
आपने कितने प्राप्त किए, जैसे मान लो आपने 600 में से 400 प्राप्त करे तो परसेंटेज कितना हुआ यहाँ अपने आप निकल जाएगा, ठीक है। ऐसे तो ये आपको भरना होगा इस तरीका से। ऐसे ही आपको यहाँ पर बारहवीं क्लास का भरना है, वर्ष कौन से वर्ष में किया, बोर्ड का नाम, ठीक है। हाँ, यहाँ पे आप शंका आ जाएगी, आपके पास आर्ट्स है या साइंस है या कॉमर्स है, जो भी है वो आपको शंकाएं लिखनी है। फिर पूर्णांक कितने हैं, प्राप्तांक कितने हैं, परसेंटेज आ जाएगी यहाँ। इसी तरह स्नातक में लिखना होगा आपको वर्ष और विश्वविद्यालय का नाम, आपने कहाँ से स्नातक करी है, संकाय किसमें हैं आप, पूर्णांक, प्राप्तांक और प्रतिशत। इसके बाद में आप एमए कर रखी है तो एमए का भी भर देंगे आप पूरी डिटेल, वर्ष, विश्वविद्यालय का नाम, संकाय, पूर्णांक, प्राप्तांक और प्रतिशत। ये आपको पूरी डिटेल अच्छे से सावधानी पूर्वक देखकर ही भरनी है, ठीक है। इसके बाद में प्रशैक्षिक योग्यताएं आपकी जो प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस हैं, बीएड और बीएसटीसी, वो नीचे भरनी होगी। तो यहां देखो बीएसटीसी और उसके समकक्ष यदि आपने कुछ कर रखा है तो कब किया है, वर्ष भरनी है, बोर्ड का नाम भरना है, पूर्णांक भरना है, प्राप्तांक भरना है और परसेंटेज कितनी है वो भरना है। यदि आपने बीएड कर रखी है या बीएड के समकक्ष और कुछ कर रखा है तो यहां वर्ष भरनी है, किस वर्ष में किया है। जैसे मान लो किसी ने 2015 में कर रखा है तो यहां लिख देंगे, किसी ने 2020 में किया तो यहां लिख देंगे, कौन से विश्वविद्यालय से किया यहां लिखना होगा, संकाय क्या थी आपकी, पूर्णांक कितना था, प्राप्तांक कितना था, परसेंटेज कितना था। ऐसे करके हमारी पूरी योग्यताएं हो जाती हैं। क्लियर है। अब इसमें लास्ट में एक चीज और लिखनी है, बॉडी आइडेंटिटी मार्क, यानी शरीर पर कोई भी पहचान का चिन्ह आपको लिखना है यहाँ पर। जैसे मान लो चेहरे पर कट लगा हुआ है, हाथ पे कट लगा हुआ है, या गाल पे तिल हो रहा है, या जो भी आपके एक मार्क है कोई भी, तो वो आपको यहाँ लिख देना होगा। इस तरह से दोस्तों यहाँ पर मैंने पूरा फॉर्म आपको बताया है कि किस तरह से आप फॉर्म भरोगे, एक एक बिंदु को बताया है, आपसे गलती नहीं होगी। इसलिए इस वीडियो को जरूर देखना, अपने दोस्तों को भी शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसमें इंपॉर्टेंट जानकारी है आपकी। ये पूरा देखने के बाद, समझने के बाद, संतुष्ट होने के बाद ही आप ऑनलाइन फॉर्म भरें, कोई दिक्कत नहीं है। एक दो दिन रुक जाइए भली, लेकिन संतुष्टि हो जाए आपको तभी भरना, एक भी गलती नहीं होनी चाहिए। नौकरी का सवाल है, नौकरी की बात है, देखिए इसमें, ठीक है। तो ये आपके लिए मतलब हेल्पफुल वीडियो होगा, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। आपकी सहायता के लिए हमने ये वीडियो बनाया है। तो दोस्तों अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट है आपके दिमाग में तो आप कमेंट के रूप में सवाल कर सकते हैं, निश्चित रूप से उसका जवाब हम देंगे, ठीक है। धन्यवाद, मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए इसको अच्छे से देखें, अपने दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना यार। धन्यवाद।